lesson class पे जाने के बाद आपने सबसे पहले अपनी class तूस करनी है उसके बाद आपने अपना subject सेलेक्ट करना है फिर आप वो topic तूस करें जो आपने अपनी students को पढ़ाना है start पे click करें आपके पास सबसे पहले opening section आएगा जिसमें हमने आपको class में कराई जाने वाली activity से related instructions दीनी है इसके लाबा हमने वो questions और statements भी लिखे रहे हैं जो आप अपनी class में बोस्ताती है जैसे जैसे आपने एक सबसे पे click करेंगी वैसे आपको new instructions और questions मिलेंगे opening section के बाद explanation section आएगा अगर्चे ये video lesson है तो explanation section में videos play होंगी आप देख सकती हैं कि आपका lesson खुद auto pause होगा right side पे questions है आप देगे questions वीडियो के pause होने के बाद students से पूछने हैं फिर साथ में आप next click करती रहे और new set of questions आपके सामने आते रहेंगे जब questions complete हो जाएंगे तो video खुद auto play होगी आप इस दना अपना पूरा lesson conduct करा सकती है lesson complete होने के बाद आप practice पे click करेंगी यहाँ पर आपको lesson के बाद की जाने वारी exercise related तमाम instructions दीवी है आप अपने स्कूल की text book के बाद आपक इस lesson plan को use करते हुए इन instructions को follow कर सकती है Thank you